सुबह के साढ़े पाँच बज रहे हैं और मैंने सोचा कि ये वीडियो बनाना ज़रूरी है क्योंकि भाई मेरा काफ़ी नुकसान हो गया है। मैं बता रहा हूँ, अगर आप ऐसा पॉट सिस्टम यूज़ करते हो और आप निकोटीन लिक्विड ख़रीदने जाओ, उससे पहले ये वीडियो एक बार देख लेना। काफ़ी हेल्प करेगा ये वीडियो, आपको काफ़ी मदद करेगा। असल में हुआ क्या कि मैं जो लिक्विड यूज़ करता हूँ ज़्यादातर, मैंने जितने भी लिक्विड यूज़ किए हैं सभी बेहतर, सभी अच्छे निकले हैं। लेकिन लास्ट टाइम पता नहीं क्या हुआ कि मैंने एक लिक्विड लिया, नाम नहीं बताऊंगा वरना वीडियो डाउन हो जाएगा। ये एक लिक्विड लिया था मैंने, बहरीन से लिया था ये। इसके साथ प्रॉब्लम क्या हुआ मैं आपको बताता हूँ। शुरू में क्या हुआ कि मेरा लिक्विड यहाँ से लीक हो रहा था, नीचे से यहाँ से लिक्विड लीक हो रहा था। तो मुझे लगा कि शायद मेरी कॉइल ख़राब हो गई है या उसके आजू बाजू जो रबर होता है वो रबर ख़राब हो गया है। मैं दूसरी कॉइल लेके आया, दूसरी कॉइल में भी सेम तकलीफ़ आई। मैं तीसरी कॉइल लेके आया, उसके बाद भी ये आया। तो मुझे लगा कि शायद टैंक ख़राब है, ये ये नई टैंक है, ये पुरानी है। मैंने ये टैंक बदल दी, ठीक है। इसके बाद ही मैं ये लेके आया, इसके बाद भी ये सेम इश्यू आ रहा था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है। फिर जब मैंने ये लिक्विड को लिया, उसको मैंने अपनी उंगली पर रखा ऐसे। उसके बाद मैंने जब ये घिसा, जब पता चला कि ये लिक्विड बहुत पतला था। जब आप लिक्विड लेने जाओ तो अब ये ज़रूर ध्यान रखो कि उसका V G P G level यानी कि प्रोपेलिन ग्लाइकोल और वेजिटेबल ग्लिसरीन, उसका जो लेवल है वो कम से कम फिफ्टी फिफ्टी हो। कभी कभी होता है फिफ्टी फिफ्टी होता है, कभी सेवेंटी ग्लिसरीन होता है और थर्टी प्रोपिलिन ग्लाइकोल होता है, मतलब सेवेंटी थर्टी होता है। कभी भी पचास से कम वेजिटेबल ग्लिसरीन का फ्लेवर मत लेना, वरना क्या होगा कि आप वो इतना पतला होगा कि वो यहाँ से नीचे से लीक करने लगेगा और आपका पूरी पॉट सिस्टम ख़राब होगी। बस यही नहीं बल्कि आपका लिक्विड भी वेस्ट जाएगा। मेरा इस एक लिक्विड के चक्कर में भाई इतना खर्चा हो गया, उसके चक, उसके जितने पैसे हो उसके अंदर कम से कम मेरे दो लिक्विड आ जाते और ये एक लिक्विड से मुझे इतना नुकसान हुआ है। पहले मैंने ये वाला लिक्विड यूज़ किया, इसका जो V G P G level है वो फिफ्टी फिफ्टी है। मैं आपको बताता हूँ वहाँ कहाँ देखना होगा आपको। इधर इधर लिखा हुआ है, देख नहीं पा रहे होगे आप लोग। यहाँ पे इंफॉर्मेशन लिखी हुई होती है, ठीक है। यहाँ पे लिखा होता है कि इसका V G P G level कितना है। तो आप बस ये ध्यान में रखो कि कम से कम कम से कम फिफ्टी फिफ्टी उसका रेशियो हो। उससे क्या होगा कि आपका लिक्विड पीछे से लीक नहीं होगा। तो ये मैं आपको खास करके सबको बताना चाहता था कि मेरा जो नुकसान हुआ है वो आपका ना हो, ठीक है। तो बस भाई यही ध्यान में रखना और लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो।